स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Let's Online Education में, जहां पर के हम टीचर एजुकेशन खासकर बीएड से संबंधित वीडियो का अभी हाल ही में निर्माण कर रहे हैं। तो आज की ये वीडियो है चौधरी रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी जींद द्वारा B A B Ed B S C B Ed four year का जो इंटीग्रेटेड कोर्स है, जो कि प्लस टू के बाद होता है, के एडमिशन के सिलसिले में इसका जो Admission Schedule है जो कि दो हज़ार इक्कीस बाईस का है वो जारी कर दिया गया है। B A B Ed B S C B Ed जो है वो सेमेस्टर सिस्टम में है। इसमें चार साल में आठ सेमेस्टर होंगे, यानी कि हर छह महीने बाद इसमें एग्जाम होंगे। इसकी जो क्लास है वो छह दिसंबर से शुरू हो जाएगी और फर्स्ट सेमेस्टर के जो एग्जाम है वो मार्च बाईस में हो जाएंगी। क्योंकि ये एक सेमेस्टर सिस्टम है तो यहाँ सेमेस्टर सिस्टम होने की वजह से छह दिसंबर से क्लासेस शुरू हैं और मार्च के आसपास अभी इसके एग्जाम होने की संभावना है। शेड्यूल जो जारी हुआ है उसमें टेंटेटिव एग्जाम डेट के बारे में बताया गया है, जिससे कि मार्च दो हज़ार बाईस माना है। तो अगर अभी तक आपने हमारे इस YouTube channel Let's Online Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही इस YouTube channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक ये जानकारी पहुंच पाए। चौधरी रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी जींद, जिसकी website C R S U dot A C dot in है। चौधरी रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी की वेबसाइट जो कि C R S U dot A C dot in है पे अगर आप विजिट करते हो तो आपको वहां पर इसके नोटिस की कॉपी जो है वो मिल जाएगी। C R S U dot A C dot in पर जाकर के अगर आप विजिट करते हो तो आपको इसके नोटिफिकेशन की कॉपी जो है वो मिल जाएगी। वेबसाइट जो है वो आपको हमने यहाँ बता दी है। अगर आप चाहें तो इस नोटिस को C R S U dot A C dot in site पर जाकर के भी अपना नोटिस चेक करना चाहें तो आप चेक कर सकते हैं। C R S U dot A C dot in नाम की जो वेबसाइट है, जो कि चौधरी रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी जींद की एक ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पे अगर आप यहां जाकर के चेक करना चाहो तो आप इसको चेक कर सकते हो।
नोटिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो पूरा का पूरा शेड्यूल जो है वो यहाँ इन्होंने जारी कर दिया है, जिसमें कि प्रोसेसिंग ऑफ फीस यानी कि इसके लिए जो निर्धारित फीस है वो फाइव हंड्रेड रुपीज है, जो कि जनरल और अदर स्टेट के स्टूडेंट पे लागू होगी। बात कर रही हैं B A B Ed B S C B Ed की। इसके अलावा एस सी और डिफरेंट एबल जो पर्सन है वो सिर्फ हरियाणा के, उसके लिए ये फीस जो है वो एक सौ पच्चीस रुपये निर्धारित की गई है। इस फीस को आप debit card, credit card, net banking, कोई भी मोड से आप इस फीस को ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हो। और ये जो प्रोसेसिंग फीस है ये not refundable है। यहाँ यूनिवर्सिटी ने क्लियर कर दिया है कि प्रोसेसिंग की जो फीस है वो नॉन रिफंडेबल फीस है। ये फीस अगर आपने एक बार भर दी तो ये आपको बाद में वापस नहीं मिलेगी, नॉन रिफंडेबल फीस है ये। फीस भरने फॉर्म भरने के बाद में फीस भरने की जो डेट थी वो थी छह दस से लेके छह ग्यारह तक, सोलह ग्यारह तक। उसके बाद में फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो है वो डिस्प्ले होने की जो डेट बताई गई है वो है उन्नीस ग्यारह, यानी जिन्होंने अभी तक अगर फॉर्म भर दिए हैं उन सभी फॉर्मों के विद्यार्थियों को इसकी जो डेट है वो उन्नीस ग्यारह तक उनकी फर्स्ट डेट है, जिसमें कि ये स्टूडेंट के नेम की लिस्ट जो है वो पब्लिश कर दी जाएगी। उसके बाद में फर्स्ट के बाद में सेकंड और सेकंड के बाद में थर्ड, यानी तीन जो लिस्ट है वो डिस्प्ले की जाएगी। और उसके बाद में फोर्थ जो है वो उसमें फिजिकल प्रेजेंस होगी, यानी कि आपको खुद जा करके अपना एडमिशन के लिए वहां संबंधित जो भी कॉलेज वगैरह वहां आप पे फिजिकल जा करके आप अपनी एडमिशन का प्रोसेस पूरा कर सकते हो। तो फर्स्ट की जो डेट है उसकी उन्नीस को मेरिट लिस्ट शो हो जाएगी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर, और उसके बाद आपको बाईस से लेके तेईस तारीख तक आपको अपने डॉक्यूमेंट और फीस जो है वो सबमिशन करवानी है, यानी कि आपको बाईस से लेकर तेईस तारीख तक अपने संबंधित कॉलेज, जो भी आपका कॉलेज अलॉट होता है उसमें जाकर के आपको अपने सभी मूल डॉक्यूमेंट जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, जैसे टेंथ, प्लस टू, अगर आप हरियाणा से तो हरियाणा रेजिडेंस, अगर आप S C B C category में आते हैं तो उसका सर्टिफिकेट, अगर आपका डिफरेंटली एबल्ड का सर्टिफिकेट है अगर आप हरियाणा के हो तो तो वो आपको दिखाना होगा। इसके अलावा आपका आधार कार्ड, कम से कम छह फोटो, और आपको खुद को वहां जा करके अपना प्रेजेंटेशन करनी होगी, जिससे कि आपका एडमिशन हो जाएगा। जिन बच्चों का पहली लिस्ट में एडमिशन नहीं होगा उनके लिए फिर दूसरी मेरिट लिस्ट डिस्प्ले होगी जो कि पच्चीस ग्यारह से हो जाएगी।
और पच्चीस ग्यारह को होने के बाद में छब्बीस से लेके सत्ताईस ग्यारह तक जिन विद्यार्थियों को सेकंड मेरिट लिस्ट में कॉलेज अलॉट हुए हैं उनको वहां कॉलेज में जाके अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा, जो कि और साथ में आपकी जो फीस है वो सबमिट करवानी होगी। इसके बाद में तीसरी लिस्ट डिस्प्ले होगी जो कि तीस ग्यारह को होगी और तीस ग्यारह को लिस्ट डिस्प्ले होने के बाद में एक दिसंबर से लेके दो दिसंबर तक आपको अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करानी है और आपकी जो फीस है वो वेरिफिकेशन करवानी है। उसके बाद में नेक्स्ट जो राउंड आएगा वो आपका आएगा अगर सीटें बच जाती हैं तो, क्योंकि बीए बीएड के कॉलेज जो है वो काफी कम है, तो अगर सीटें बच जाती हैं तो चार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को फिजिकल वेरिफिकेशन जो आपका एक तरह से फिजिकल प्रेजेंटेशन के आधार पर आपका जो एडमिशन है वो होना है। इसकी जो मेरिट लिस्ट जो है वो चार दिसंबर को एक बजे तक अपलोड हो जाएगी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप चार दिसंबर को ही करवाओगे। तो यानी कि ये जो शेड्यूल है इसके अकॉर्डिंग आपका एडमिशन जो है वो चार दिसंबर तक कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद में इसी नोटिस में सूचना दी गई है कि क्लासें जो हैं, आपकी जो क्लास है वो छह दिसंबर मंडे से आपकी क्लासें जो है वो B A B Ed B S C B Ed की चौधरी रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी जींद से संबंधित मान्यता प्राप्त एफिलिएटेड कॉलेजों की, उसमें आपकी क्लासें शुरू हो जाएंगी। और उसके बाद में आपका ये B A B Ed B S C B Ed जो है ये फोर ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स है और सेमेस्टर सिस्टम है। तो पहले सेमेस्टर के जो एग्जाम है उसकी अभी इन्होंने टेंटेटिव डेट जो है वो निर्धारित की है, अनुमानित डेट है ये, और ये अनुमानित डेट है, टेंटेटिव डेट है और ये अनुमानित डेट है B A B Ed B S C B Ed की, और ये मार्च दो हज़ार बाईस है, यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर आपका कंप्लीट होकर के मार्च दो हज़ार बाईस तक आपके एग्जाम जो है वो करवा लिए जाएंगे। ये टेंटेटिव डेट शीट है, टेंटेटिव यानी कि अब ये संभावित है, फाइनल नहीं है, ये डेट आगे पीछे भी बढ़ सकती है। अगर काउंसलिंग थोड़ी और बढ़ी तो जाहिर सी बात है कि ये मार्च के बाद अप्रैल या मई में आपके एग्जाम हो सकते हैं। इसी तरह टेंटेटिव डेट शीट इन्होंने बी ई एल डी की यानी बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन जो है इक्वल बी एस टी सी की, तो उसका जो प्रोफेशनल डिग्री कोर्स है उसकी टेंटेटिव एग्जाम डेट जो है वो अगस्त दो हज़ार बाईस है, क्योंकि इसमें सिस्टम जो है वो एनुअल सिस्टम है, जबकि B A B Ed B S C B Ed जो कि फोर ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स है उसमें आपकी ये जो डेट है ये सेमेस्टर सिस्टम होने के कारण हर छह महीने बाद के में आपके एग्जाम होंगे। इसी नोटिस में इन्होंने नोट डाला है कि cut off date of eligibility, इसके लिए जो लास्ट डेट जो है वो चॉइस फिलिंग वगैरह करके last admission B A B Ed B S C B Ed, इसको इंटीग्रेटेड कोर्स कहते हैं क्योंकि इसमें बी ए और बी एड जो है वो दोनों एक साथ होते हैं। वो उसका लास्ट जो एडमिशन है वो चार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक ही होगा, इसके बाद कोई भी एडमिशन जो है वो नहीं होगा। इससे संबंधित अगर आप यूनिवर्सिटी में बात करना चाहते हैं तो ये यहाँ इन्होंने कुछ नंबर दिए गए हैं। शुरुआत में जो है ये एस टी डी कोड है, लैंडलाइन नंबर है, एक दो तीन चार पांच नंबर दिए हैं और ये बाकायदा इन्होंने इसकी टाइमिंग भी दी है नौ ए एम से लेके पांच पी एम तक। ओनली वर्किंग डेज में आप इन नंबरों पे फोन करोगे तो आपको इससे संबंधित जानकारी जो है वो प्राप्त हो जाएगी। अगर आप इस सिलसिले में ईमेल करना चाहते हो तो dean colleges C R S U dot A C dot in, admission admission at the rate C R S U dot A C dot in और इसी से संबंधित एक ईमेल आईडी इन्होंने और दी है C R U S I U M S dot at the rate Gmail dot com for technical queries. अगर आपको इससे जुड़ी हुई कोई टेक्निकल इश्यू आता है तो आप केवल और केवल इन तीन पे मेल कर सकते हो, या फिर आप इसी तरह की कोई टेक्निकल इश्यू के सिलसिले में आप इन लैंडलाइन नंबर पर नौ से लेके पांच बजे तक कॉल कर सकते हो। इसी तरह की और अधिक नई अपडेट जानने के लिए जुड़े जुड़े रहिए, बने रहिए हमारे साथ YouTube channel Let's Online Education पर। और अगर आपको इस नोटिफिकेशन की एक कॉपी चाहिए तो आप हमारे Telegram group Let's Online Education पर विजिट कर सकते हैं, वहां आपको इसके नोटिफिकेशन की एक कॉपी मिल जाएगी। अर्जेंट होने पे अगर आप किसी भी तरह की कुछ पूछना चाहते हो तो आप हमारे WhatsApp number nine three double five six nine five seven five three पर मैसेज कर सकते हो। आपकी जो भी समस्या है पहले आप व्हाट्सएप मैसेज करें, उसके बाद में आपको रिप्लाई आएगा कि आप कॉल कर लीजिए, तो आप इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं और इससे संबंधित आपकी जो समस्या है उसकी सुनवाई भी, उससे संबंधित जो जरूरी हल होगा वो आपको बता दिया जाएगा। अगर अभी तक आपने हमारे इस YouTube channel Let's Online Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक ये वीडियो पहुंच पाए और ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को इससे संबंधित फायदा मिल पाए। धन्यवाद।